लोकायुक्त पुलिस ने दतिया जिले के भांडे इर में महिला बाल विकास विभा की परियोजना अधिकारी सपना यादव और बाबू रवी प्रकाश उपाध्य को 11,000 रुपए की रिश्वत लेते रंगहातों किरफतार किया है लोकायुक्त पुलिस को सूचना मिली थी कि परियोजना अधिकारी और बाबू सम्हू का पैसा निकालने के लिए 30% कमीशन मांग रहे हैं शिकायत करता चंदरशेखर तिवारी लोकायुक्त की इस कारवाही से काफी संतुष्ट हैं उनका कहना है कि ऐसी कारवाई भष्टचार पर लगाम लगाएगी मेरी मेरम के नाम परिहित संसाहिता समुई करके हम आगनबारी किरमाग चार में सोवन में खाना देते हैं उसका जो प्यमेंट निकलता है यहां से उस प्यमेंट के यह वज में यह 30% लेती हैं परियोजना अधिकारी CDPO और बाबू रभी प्रिकास अपाद्याजी तो 30% के हिसाब से हमारा प्यासा बना 30,000 रुपाई का डिमांड था तो 7,000 रुपाई हम पहले दे गए फिर 11,000 फिर मैंने सूचा अभी मैंने लड़की किसादी थी लुकाईक्ट में सिकाद की तो लुकाईक्ट से फिर हमारी 18,000 में डीलिंग हो गई ती 30,000 रुपाई मांगा था इनने तो फिर हमने लुकाईक्ट में सिकाद की वहां से लुकाईक्ट की माई और 11,000 मैंने कैस दिये मैडम को दिये मैडम बोली बाबू को दे दो तो बाब पैल अनुब भाहिए और सब्सेन मिल्कुलौल कि प्रवेबशे द्रटा स्वılar 10ator को जारी करने के अवज में इनसे 30 2030 की दिमांड कर रही है जो करीब 30,000 रुपे हो जी है तब जब इनने रिकोड की उसके बाद इनको हमने भीजा गया है कि आप जो ना वहां जाईए और इनको वाइस रिकोड़र देके आप इनकी बात रिकोड़ करके लाइए तो पर्योजना अधिकारी यादव मरा और जो पध्या भागु इनसे इ श्वाइब करें मुझा आप एंफ़ किया बाद ही से 11000 रुपई बेह गएा ऑन पर हमने वेजानी कारवई करण हो कि सर्क किसके पास में 11000 रुपई उस्षा बातिया जी ये उस अबाद्या बाहु है उनके पास रहा ही यापतिया इनकर पर तो पिया नाम के पहां सरुन का परकास उपात्या है जो बागु है उनके पास है उनके जेव से बारे पास तो हमीजे शिकायद आई थी